आज में आप लोग को हिंदी पढ़ाऊंगी आप लोग अप्री प्री हिंदी की पापी निकालिये कोले आप लोग को हिंदी में दो अक्षर से बने सब तीन अक्षर से बने सब बता चुकी हूँ आज मैं बताऊंगी चार अक्षरों से मिलाकर सब 21 तरह बनता है ठीक है? आप लोग अपने प्री कापी पे नोट भी करेंगे ओके? ये क्या है? बताऊंगी कौन सा अक्षर है? मा बिल्कु सही ये है लग फिर ये लिके है मा फिर ये हो गया लग अगर ये अक्षर उसके बाद से ये अक्षर फिर उसके बाद से ये अक्षर उसके बाद ये अक्षर ये चारों अक्षरों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? मल मल क्या बन जाएगा? मल मल ओके? आप लोग पापी पे भी नोट करेंगे ये है द म कल क्या बन गया सरबत यह क्या हरदम चारक्षर है ना हाँ खटमल बनकर है ना यह आप लोगों चारक्षरों से मिलाकर बन रहे है ना साब यह बन गया सरबत सरकर दसरथ इसके वासे होगा म ल म ल मल-मल चा बड़ चटपड है ना आप लोग लिखते जाएंगे अब लिखेंगे ग-र-द-न लिखेंगे ना आप लोग कपी में हाँ यह आपका बन गया चारक्षरों से मिलाकर सब्द बनाना बनाना आप लोग कपी पर नोट कर लिए ना अब आप लोग को सिखाऊंगे इसके बाद कौन सा अक्षर लिखाएगा जैसे यह है मौ मौ के बाद हम क्या लिखेंगे या बेरी गुड यह क्या है रो रो के बाद क्या लिखेंगे लो अरे ना समझ में यह क्या है बो बो के बाद क्या होता है अरे ना समझ में यह क्या है क के बाद क्या होता है अरे समझ में अब इसके बाद आप लोग को सिखाऊंगे इसके पहले क्या होगा? कौन सा अक्षर लिखाएगा, ठीक है? इसके पहले क्या होगा? जैसे हम बता ही तो यह क्या है? ठा के पहले हम क्या लिखेंगे? ठा उसके बार ठा के पहले हम क्या लिखेंगे? ठा और रहे हैं ना समझ में तो अब आप लोग अपनी प्रीपनी कपी पे नोट कर लिये ठीक है अब आप लोग अपनी प्रीपनी कपी में आज आप लोग का होमवर्ग रहा चार अप्छों से मिला कर 20 सब्द बना कर लाना है ठीक है और इसके बाद क्या होगा इसके पहले क्या होगा यह अगली बड़ मैं दूंगी होमर के आज का होमर का आपका यही रहा